नमशकार प्रियमित्रों, आप सभी का हमारे चैनल ब्यूटिफुल वर्ल्ड में हारदिक स्वागत है आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि यदि कोई व्यक्ति सपने में खुद को गरीबी की हालत में देखता है तो इस सपने का व्यक्ति के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है वीडियो को आगे शुरू करने से पहले मेरी आप लगों से रिक्वेस्ट है कि अपने सपनों का बिल्कुल सही मतलब जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें और यदि आप अपने किसी सपने का मतलब जानना चाहते हैं तो आप अपना सपना हमारे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं हम वीडियो के माध्यम से आपको आपके सपने का मतलब बताने की कोशिश करेंगे वैसे तो कोई भी व्यक्ती कभी भी अपने आपको गरीबी की हालत में फटे हाल में नहीं देखना चाहता है और अगर सपने में भी व्यक्ती अपने आपको गरीबी की हालत में फटे हाल में देख लेता है तो व्यक्ती यह सपना देखकर डर जाता है लेकिन हम आपको बता दें कि यह सपना देखने के बाद आपको डरने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है क्योंकि सपन सास्तर के अनुसार यदि कोई व्यक्ति सपने में खुद को गरीबी की हालत में देखता है तो यह सपना उस व्यक्ति के लिए बहुत ही अच्छा फल देने वाला सपना होता है यह सपना इस बात का संकेत देता है कि आने वाले समय में आपके उपर माता लक्ष्मी की कृपा होगी जल्दी ही आपको किसी प्रकार का धन लाब होगा आपकी नौकरी या वैवसाय में आपको लाब की प्राप्ति होगी और आपकी कोई इच्छा, आपकी कोई मनोकामना पूरी होगी इस बात को भी यह सपना बताता है यह सपना देखने के बाद व्यक्ति के जीवन में सकारात्मक परिवर्तन होने शुरू हो जाते है तो यह होता है सपने में खुद को गरीबी की हालत में देखने का मतलब उमीद है आप लोगों को जानकारी पसंद आई होगी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने सपनों का बिल्कुल सही मतलब जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद